रक्षा के क्षेत्र में भारत तेजी के साथ आत्मनिर्भर बन रहा है। एडीआरडीई और डीआरडीओ के साथ निजी कंपनियां भी भारत को रक्षा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने में जुटी हुई हैं। एडीआरडीई में लगी प्रदर्शनी के दौरान इसकी एक झलक दिखाई दी। सेमिनार के दौरान बताया गया कि भारत रक्षा के क्षेत्र में किस तरीके से कार्य कर रहा है।
एडीआरडीई Agra कैंट पर नेशनल कॉन्फ्रेंस और एग्जीबिशन लगाई गई। नेशनल कॉन्फ्रेंस एडीआरडीई सभागार में हुई। नेशनल कॉन्फ्रेंस में नामी गिरामी कंपनियों के प्रबंधक, सीईओ और एमडी पहुंची। इसके साथ ही निजी कंपनियों और एडीआरडी और डीआरडीओ ने अपनी क्षमता का प्रदर्शन प्रदर्शनी में किया। निजी क्षेत्र की कई कंपनियों के द्वारा अपने सामानों की प्रदर्शनी लगाई गई है। कंपनी के सेल्स मैनेजर ने बताया कि भारतीय सेना के लिए उनकी कंपनी उचित गुणवत्ता वाले सामान तैयार करती है।
आ, हमारा डीआरडीओ में ऑलमोस्ट मार्केट साइज़ सत्तर से अस्सी परसेंट है और एनसिस जो है हर एक साइंटिस्ट के पास जो भी रियल आर एन डी में जो काम करते हैं उनके पास है ये टूल। और ये मोदी जी का जो ये व्यू है हम लोग बहुत ज़्यादा उसमें सहयोग कर रहे हैं और बहुत सारा, क्योंकि ये जो है यूएस बेस्ड कंपनी है, लेकिन हमारा यहाँ पे तीन से चार आर एन डी डिवीज़न है, तो कम से कम आठ सौ से हज़ार इंजीनियर यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो उनका व्यू जो है हम लोग पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं।
एडीआरडी और डीआरडीओ के द्वारा भी अपनी क्षमता का प्रदर्शन प्रदर्शनी के माध्यम से किया गया है। एडीआरडी जनसंपर्क अधिकारी प्रदीप पाल ने बताया कि भारत रक्षा के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन रहा है।
एग्जीबिशन में जो डिफरेंट हाई एल्टीट्यूड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बेसिकली जितने भी पार्टनर्स हैं, क्या-क्या उसमें काम हो रहा है और किस तरीके से टेक्नोलॉजीज़ आगे बढ़ रही हैं, वो कॉन्फ्रेंस का विषय रहेगा। और उस दौरान सारे जितने भी हमारे पार्टनर्स हैं, पब्लिक, प्राइवेट और डिफेंस पीएसयूज़, उन लोगों ने यहाँ पे अपना एग्जीबिशन लगाया, शोकेसिंग their products, कि वो लोग किस तरीके से आत्मनिर्भर भारत की तरफ डिफेंस के प्रोडक्ट्स को बना रहे हैं। और जो हाई एल्टीट्यूड टेक्नोलॉजीज़ एरिया में जिस जो इस सेमिनार का मुख्य विषय है, उसमें किस तरीके से वो आगे अपनी टेक्नोलॉजीज़ को देंगे।
सेमिनार में तमाम बिंदुओं पर चर्चा की गई। बताया गया कि किस तरीके से उचित गुणवत्ता का ध्यान रखना है जिससे भारत दुनिया के देशों का मुकाबला कर सके। हमें आयात वाला नहीं बल्कि निर्यात वाला देश बनना है।
एडीआरडीओ और डीआरडीओ आपको तो पता ही है, देश को पता है कि रक्षा क्षेत्र में पूरा तरीके से भारत के सभी प्रोडक्ट्स सुई से लेके हवाई जहाज़ तक डीआरडीओ बना रहा है। और एडीआरडीओ का विशेष योगदान जो है पैराशूट्स में है। गगनयान के लिए पैराशूट्स हम बना रहे हैं, उसके रिकवरी पैराशूट्स जो क्रू मॉडल को स्पेस से वापस लाएगा वो हम बना रहे हैं, सारे ब्रेक पैराशूट्स हमारे बन रहे हैं। और इस तरीके से हाई एल्टीट्यूड में आप हमारा लेह लद्दाख में हमने कई ट्रायल्स किए हुए हैं, हैवी ड्रॉप हमारा बना रहे हैं। तो इस तरीके की टेक्नोलॉजीज़ एडीआरडीई हमेशा से देश की सेनाओं को सौंपने के लिए तत्पर है।
रक्षा के क्षेत्र में सामान अब तक भारत दूसरे देशों से आयात करता था, लेकिन वर्तमान समय में अधिकांश सामान भारत अपने ही देश में तैयार कर रहा है। मेड इन इंडिया और मेक इन इंडिया के फार्मूले पर चलकर भारत आयात वाला नहीं बल्कि निर्यात वाला देश बनने जा रहा है। रक्षा के क्षेत्र में भारत लगातार आत्मनिर्भर बनता जा रहा है, जहां एडीआरडी, डीआरडीओ सहित तमाम सरकारी संस्थाएं लगी हैं, वहीं निजी कंपनी भी भारत को आत्मनिर्भर बनाने में जुटी हुई है। एडीआरडी प्रांगण में लगी प्रदर्शनी के दौरान इसकी झलक साफ तौर पर दिखाई दी। सभी इस बात को मानते हैं कि सरकार जिस तरीके से काम कर रही है, वे दिन दूर नहीं जब भारत रक्षा के क्षेत्र में पूरी तरीके से आत्मनिर्भर बन जाएगा। अपने साथी अगले दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.